नमस्ते बच्चों आज हम पड़ेंगे क्रिया विशेशन के बारे में अंग्रीजी में इसे एडवर्ब कहते हैं तो पहले देखते हैं क्रिया विशेशन के परिफाशा जो शब्द क्रिया विशेशन या अन्य क्रिया विशेशन के अर्थ को सुधारते हैं या उसकी विशेशता प्रकट करते हैं उनके बारे में आधरिक्त जानकारी देते हैं उन्हें हम क्रिया विशेशन कहते हैं एक बार फिर से जो शब्द क्रिया विशेशन या अन्य क्रिया विशेशन के अर्थ को सुदारते हैं या उसकी विशेशता प्रकट करते हैं उनके बारे में आतरिक्त जानकारी देते हैं उन्हें हम क्रिया विशेशन कहते हैं जैसे विशेशन किसी संख्या या सरनाम के विशेशता बताते हैं, वैसे ही क्रिया विशेशन शब्द क्रिया विशेशन के अर्थ या विशेशता बताते हैं, जैसे कि लता अच्छा गाती है, इसमें जो अच्छा शब्द है वो है क्रिया विशेशन, वह उपर गया है, उप दिवाली कल मनाई जाएगी, कल, इसब क्रियाविशेशन है, यहां क्रियाविशेशन के चार प्रकार है, पहला है रीती वाजक क्रियाविशेशन, दूसरा काल वाजक क्रियाविशेशन, तीसरा स्तान वाजक क्रियाविशेशन, और चाओधा परिमान वाजक क्रियाविशेश तो पहले देखेंगे रीती वाजक क्रिया विशेशन इसमें कारीके तारीके के बारे में बताया जाता है मतलब किस तरह से किया जाता है उदाहरन देखें वे द्यान पूर्वक सुन रहे थे इसमें द्यान पूर्वक जो शब्द है वो रीति वाजक क्रिया विशेशन है इनमें कुछ और शब्दों का भी प्रयोग किया जाता है वाक्यों में जैसे थीरे थीरे, तेज, जैसे, अच्छानक, वैसे, आदी शब्दों रीती वाजक क्रिया विशीशन नौ प्रकार के होते हैं पहला है विती वाजक विती वाजक वाजक में इन शब्दों का इस्तिमाल करते हैं जैसे कि धीरे धीरे, हाथों हाथ, सुखपूर्वक और शीक्र दूसरा है निश्चे वाजक क्रिया विशीशन इसमें हम वाक्यों में इन शब्दों का इस्सेमल करते हैं जरूर निसंदेख तीसरा है अनिश्चय वाजक क्रिया विशेशन इसमें हम इन शब्दों का प्रयोग करते हैं जैसे कि अक्सर, कदाजित, शायद और संभवद और चोदा है हे तु वाजक इसमें हम इन शब्दों का प्रयोग करते हैं आदैव इसलिए और किसलिए आईए अब देखेंगे पांचवा निरोध वाजक इसमें नहीं, मत, ना, कभी नहीं इस अभी शब्दों का प्रयोग करते हैं अगला प्रश्न वाजक इसमें कैसे, क्यूं और क्या इस अभी प्रयोग करते हैं और अगला है स्वेकरती वाजक इसमें हांजी, सच, बलकुल, ठीक इस अभी शब्द इस्तमाल करते हैं आठवा है अवधारन वाजक इस प्रकार में शब्द का उदाहरन है फर, तक और मात्र और नौवा है अगस्मिक्ता वाजक अचानग, एकाईग, अकस्माद, सहसा ये इसके उदाहरन है क्रियाविशेशन के दूसरा प्रकार देखते हैं कालवाजक क्रियाविशेशन जो शब्द कारिके के सामाई होने का बोद करेंगे उन्हें कालवाजक क्रियाविशेशन कहते है इसके उदारण है माता जी अभी अभी आई है मैं कल तुम्हारे घर गया था काल वाजक क्रिया विशेशन तीन प्रकार के होते है पहला है काल बिंदू वाजक इन वाक्यों में हम इन शब्दों को प्रयोग करते हैं जैसे आज, कल, परसू, अब, तक दूसरा है अवधी वाजक इन वाक्यों में हम इन वाक्यों के प्रयोग करते हैं जैसे कि आज, कल, सदाई, राट फर, और दिन फर और तीसरा है बारंपरता वाजक इन वाक्यों में हम अधिकतर इन शब्दों का अधिकतर प्रयोग करते हैं जैसे कि हर दिन, रोज, प्रदि दिन और प्रदिवर्ष क्रिया विशेशन के तीसरा प्रगार देखते हैं वो है स्तानवाचक क्रिया विशेशन जो शब्द क्रिया के स्तान या दिशा का बोद कराएं उन्हें स्तानवाचक क्रिया विशेशन कहते हैं जैसे कि बच्चे उपर खेल रहे हैं, पिताजी अंदर बैटे हैं, इन वाक्यों में उपर और अंदर स्तान और दिशा के बारे में बताया गया है। स्तान वाचक क्रिया विशीशन दो प्रकार के होते हैं, जैसे स्तिती वाचक, इन वाक्यों में हम अधिकतर इस शब्दों के प्रयोग करते हैं, जैसे कि आसपास आरपार, चारों और, आगे पीछे, अंदर, बाहर, जहां, तहां। और दूसरा है दिशा वाचक, इन वाक्यों में हम इन शब्दों का आम तोर पर इस्तमाल करते हैं, जैसे कि आमने सामने, उपर नीचे, दाए बाए, इदर उदर, अगला है क्रिया विशीशन के चोदा प्रकार, वो है परिमान वाचक क्रिया विशीशन, जो शब्द क्रिय तकि मात्रा के बारे में बोध कराएं, उन्हें हम परिमान वाचक क्रिया विशीशन केते हैं, जैसे कि अब मैं बिलकुल ठक गया हूँ, उतना खाना चाहिए जितना पच सकें, इन वाक्यों में बिलकुल उतना जितना इस अभी शब्द परिमान वाचक क्रिया विशीशन ह परिमान वाजक क्रिया विशेशन पांच प्रकार के होते हैं पहला है आदिकता वाजक इसके उदारन है खूब, अत्यंद और आदिक दूसरा है नियूनदा वाजक नियूनदा वाजक के उदारन है कम और थोड़ा तीसरा जो प्रकार है वो है पर्याप्त वाजक और इसके उदारन है पर्याप्त और काफी और चौदा है तुलना वाजक और तुलना वाजक के उदारन है कितना और जितना पांचवा प्रकार है श्रेनी वाजक श्रेणी वाजक के उदारण है बारी बारी से कम से और थोड़ा थोड़ा ठीके बच्चों आशा करती हूँ आप सबी को क्रिया विशेशन के बारे में पता चिला होगा तो अगले वीडियो में फिर मुलाकत होंगे तब तक के लिए दन्यवाद